और अच्छने देखेंगे तो आपको बोलके रखा है कुछ इस प्रकार का सरक्ल है आपके पास और यह आपके पास ए है यह डी है देन सी है और यह सरक्ल का सेंटर है आपके पास कितना और आपन बात सेंटर में क्या गिवन है इस प्रकार से इस तरफ एंगल आपको डिवन है 60 इस तरफ एंगल टिवरे अच्टी डिगरी इस तरफ इस तरफ इता है और आप यह बहुत इसलिए हो जाएगा क्योंकि अगर सेंटर पे एंगल 90 बन रहा है तो हम पड़ चुके हैं इस थियोरम के अनुसार कि कोई भी आर्क जो भी सेंटर पे बनाएंगा वह डबल होगा किसी और पार्ट से मतलब अगर यहां पर ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा इस तरफ नैंटी है तो इस पर ऑटोमेटिकली किता हो जाएगा आपके पास 45 एंगल के इस इकवल टू किता 45 जो थियोरम थी वह थियोरम यह बोला करती थी एंगल सबस्टेंड़ बाइन आंक अंगल सबस्टेंड़ बाइन आर्क एड दे सेंटर आर्क मतले से यह ए और बी है अगर अपन बात करें जैसे यह आपका ए और सी आपकी एक आख एंगल सबस्टेंड़ बाइन आर्क एड दे सेंटर इस डबल दे एंगल सबस्टेंड़ बाइड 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 एड एड एनी अदर पार्ट ऑफ सर्क बस यह थियोरम लिखनी है और इस थियोरम का अब ख्वूता लिया पर यह से लेक्ट के बीच में एसे लेके बीके बीच में कोई भी एंगल बनेगा यहां पे इसका होगा इसका मतलब सर्दोब यह से सारे एंगल ए वोबी कि क्या रहेंगे तो सर यह क्या थियुर्म होती है तो यहां पर सेंटर पे टू एक्स बन रहा है इसी और पार्ट बनेगा एक्स अगर अपन इन कंटिनुएशन में चलते जाएं तो सब कुश्चन नमबर सेकेंड क्या बोलता है बच्चों से रिक्वेस अगर अपन बात करें कि जो भी कॉट ऑफ सर्कल एक्जैम्पल यह ओ ए भी और आपको बोला है जो एभी है वो इक्वल टू रेडियस ऑफ सर्कल मतलब अगर हम बात करूं ओए इस इक्वल डूबी इस इक्वल टू एबी इस उइक्वल टू आर ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूं ऐसा क्वर्चन बोल रहा है अकॉड ऑफ सर्कल इस एक्वल टू रेडियस ऑफ सर्कल ऐन अगल सब चनल बाइन आप अज अगर अजर आप जब समझेगा कि अगर यह तीनों इक्वल है तो जो सेंटर पर एंगल बन रहा हो इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं दोस्तों मेजर आर्क तो सर अगर आपने बात परें और सिस्टेमाटिक बात परें यहां से एंगल एक सिस्टी है तो यहां पर कित्ता हो जाएगा 30 डिग्री क्योंकि अभी अपने पड़ा कि अगर यहां 60 है तो उद्धा कित्ता हो जाएगा 30 तो सेकेंड आप यह बात समझेगा जो मैं आपको समझाना चाहता हूं कि सर अगर आप यहां पर पूछेंगे कि यहां पर कौन साइकलिक क्योंकि अपके पास साइकलिक कॉर्ड है तो आप बोल सकते हो एंगल सी प्लस एंगल यह इंगल्टी एक और एंगल सी कित्ता होगी 30 अंगल is equal तो आपको इसकी माइनर आर्ग में जो भी एंगल हो जाएगा 150 हो जाएगा आपके पास 150 है अगर बात करें चले तो साइकलिक कॉट की प्रॉपर्टी होती है कि अपोसिट एंगल्स का सम्ट नेटी तो अगर अपन कि तरफ चले तो आपके पास प्रकार से है दोस्तों अगर आपन सिस्टेम अडिक लेकर चले खरै आपके पास और यह एक तरफ आपके पास पी है एक तरफ है और यह तुम्हारे बस बात करें यह ओ है ठीक है और अगर मैं इस तरफ लेके चलूं तो यहां पर आपके बस क्या आजाएगा क्यू आजाएगा सब्सक्राइब क्यू आर किता है सौ ठीक है आपको बोलके रखा है फाइन एंगल ओपी आर आपसे पूछ अब पर पहले बात तो मैं ऐसा बोलना चाहाँ हो या लाएक जिसको मैं यूर बोल रहां एंगल पी ओ आर इस इकले तो ट्वाइज एंगल पी क्यू आर जो आपने थियोरम पड़ी एंगल पी हो आख़ी इकल टू इंटु पूरा एंगल किता हो गया है अब अगर से पूछे याला एंगल कितना है अंदर वाला पी वा उसको एंगल नाम केना से एंगल या एंगल प्लस एंगल पी यो आर दोनों मिला की कितने हो जाएगे प्रेश या तो एंगल पक्लीट एंगल वान वन रहा है तो इन्स गिरी इस वान सिक्सिटीड डिग्री है अब अगर मैं बात करूं अच्छे से और आराम से तो हम लोग इन triangle POR यह बोल सकते हैं कि यह भी radius है और यह भी radius है तो अपन बोल सकते हैं triangle POR is isocelus triangle तो अगर triangle POR अगर isocelus triangle है इसका मतलब क्या हो गया angle P is equal to angle R is equal to क्या हो जाएगा X तो can we say X plus X plus 160 is equal to 180 और अगर अपन बात करें तो 2X is equal to 20 और X is equal to 10 degree X is equal to 10 degree बतला जो आपको angle निकालना था OPR जो to find करना था तो हमारे पास to find में आ गया दोस्तों angle OPR यह राएगा था जो निकालना था तो OPR कित्ता डिगरी हो गया दोस्तों देख लो एक बार चले अगर अपन बात करें तो next question आपके पास क्या कियते हैं इन ट्राइंगल आपको एक प्राइंगल दीके रखाए अगर आपन दीके सरकल करने लेट्स गो विद्धा next question साथ में चलेंगे बच्चे तो easy होगा आप लोगों के लिए कि यह आपके पास a c line है आप सरी बी-सी लाइन है कि यह बी-सी और यहां से आपके पास है दूसरा एंगल B.D.C. ABC और B.D.C. अबको एंगल c 69 देखे रखाए ए बी-सी 69 डेखे रखाए ए फिर्स गोण को एंगल चब प्लस अंगल करो करें चुमांद फिरता में तो सफ्क्रीन्ष और ख Hungary वाइगल सब्सक्राइब घता होगा बिये अगर आपन एंगला सिय्म सें hell इभ दो यहंगल क्यास अबारा चाहिक फेडिकल ची आप क्या वही एकुवल होगा वी डी किसे यह एसे बी से शुरूब हो रहा है और तो अगर अपन बात करें और सिस्टेमें इन बात करें, तो एंगल BAC is equal to angle BDC is equal to किता, इसका इसका अर्थाद क्या होगा, BAC is equal to BDC, क्या लिखोगे, एंगल in a same segment, एंगल in a same segment, तो सर ये बात भी अच्छी है, मैंने बोला हाँ, मतलब अच्छी तो है कहीं न कहीं तो, तर आपके पास आगे क्या है, अगर मैं बात करें, आगे आपके पास question number 5 आता है, इस सारे questions काफी easy हैं, मतलब कोई tough वाली बाट नहीं है, question number 5 क्या बोलता है, a, b, c, d, r, four points ओना सर, अगर मैं बात करूँ, तो a, b, c, c, और सर क्या है, d, तो a, b, c, d, are four points on a circle, जो intercept हो रहे हैं काई पर, e पर, इस अच्छी बात है, कहीं न कहीं, तो और आपका angle b, e, c, is 130 degree, b, e, c, is what, 130 degree, अगर अपन बात करें, आगे, e, c, d, यहला angle उन्हें, 20 degree, अपको गें, given, e, c, d, is 20 degree, अबने बोला है, find, b, a, c, मतलब यह angle अपने को निकाले, अगर ठीक है, ऐसे कोई बड़ी बात नहीं है, अगर अपन समझें, तो सबसे पहले तो मैं पूछूँगा, याला angle कितना आ सकता है, तो sir, मैं तो यह समझता हूँ, इसको अगर angle नाम दो, तो can we say angle 1 plus 130, is equal to 180, क्योंकि sir, यह तो linear pair बन रहा है, मैंने बोला हाँ, यह क्या बन रहा है, linear pair, तो sir, angle 1 is equal to 180 minus 130, तो sir, angle 1 is equal to 50, अब अगर कोई मुझे से पूछे, यह angle निकालना है, तो what I will say, in triangle EDC, यह angle 1 है, 150 नहीं, इस 50, तो can we say, 50 degree plus 20 degree plus angle EDC is equal to 180, तो sir, angle EDC is equal to 180 minus 70, 110, और दोस्तों, बड़ी शराफत की बात है, यह बोलना, जो BDC होगा, क्या वही BAC होगा, एंगल इना, same segment, तो आप बोल सकते हो कि, एंगल BAC, is equal to angle BDC, is equal to 1110, is equal to किता, 1110, एंगल BAC, is equal to angle BDC, एंगल इना, same segment एक जगह से शुरू होके, एक जगह पर खत्र हो रहे हैं, इसी केस में इनको angle in a same segment कहा जाएगा, एंगल इना, same segment, बोला जाएगा, तो ठीक है, अच्छी बात है, वाट नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो, तर हमाई पास next question कैसा है आपके पास, आपको बोलके रखता है कि ABCD, एक cyclic quadratal है, बोला चलो ठीक है, अगर आप मानते हो तो बात करें, A, B, C, D आपके पास क्या है, एक cyclic quadratal, अगर अपन बात करें, सठीक है अच्छी बात है, A, B, C, D, अपने आप में एक cyclic quadratal लें, एक बात गिवन नहीं कि AB और BC इक्वल है, और यह side equal है, मतलब यह X है, तो यह भी किता है, X, पता नहीं कि उससे एक बात तो मुझे समझ में आ गई, कि अगर अपन बात करें, तो यह angle A होगा, तो यला angle भी क्या रहेगा, कि उन्होंने खुद नहीं बोला है, इस इक्वल टू किता हो जाएगा, तो एंगल 1 is equal to angle 2 is equal to किता, तर यह बात भी सही है, अब अगर अगे की बात करें, तो angle DBC इन्होंने बोलके रखा है, मैंने बोला ठीक है अपन देख लेते हैं अगल DBC क्या होगा, तो DBC यह है, जो कि 70 है, तर ठीक अच्छी होगा, फिर angle BAC बोलके रखा है, BAC, अरे वाओ, 11 angle ही गिवन है, किता है, 30, उन्होंने angle ultimately 30 है, इसका मतलब इन्होंने खुद ने बोल दिया कि angle BAC किता है, 30, यह भी 30 तो यह भी किता होगा, 30, सर, बड़ा मज़ा आगया, अच्छी बात है, इन्होंने एक को 30 बोल दिया, क्यों मुझे ऐसा लग रहा है, कि अगर मैं इसको angle Y मानूँ, तो बोल सकता हूँ, क्या in triangle ABC, 30, प्लस 30, प्लस यहाँ पर तीसरा angle है, 70 प्लस Y, is equal to किता, तो सर, Y is equal to, इसमें अगर अपन देखें, तो 50 डिग्री आ जाएगा, तो Y किता आ गया हूँ, अब अगर Y आ गया हूँ, तो इन्होंने पूछा क्या है, E, C, D, यह E है, E, C, D, मतलब यहाला angle उन्हें पूछा, मने को पता नहीं क्यों लग रहा है, कि यह वही angle है, सक्क्यू, आप कैसे बता सकते हूँ, यह वही angle है, तो मैं बोल सकता हूँ क्या angle A, B, D, angle कौन सा, A, B, D, is equal to angle A, C, D, angle A, B, D, is equal to angle A, C, D, is equal to Y, is equal to किता, प्रक्टी डिए, A, B, D, is equal to A, C, D, is equal to Y, is equal to किता, प्रक्टी डिए, सर, ठीक, अच्छा है, मैंने बोना हाँ, अच्छा तो है, तो सर्टीक है, इसको अगर अपन समझें, और अच्छे से देखें, तो अच्छा कॉश्चन था, मैंने बोलना हाँ, लिकिन यह था कोई तफ नहीं था, यह था कि भई, यह 30 गिवन था, तो यह 30 होगा, यहां पर यह 70 गिवन था, तो बचाव खट्टी आ गया, यह 50 है, तो यह भी किता होगा, 50, एंगल इन और सीम सेग्मेंट, एंगल इन सीम सेग्मेंट, सटीक है, काफी सिस्टेमाटिक चीज मैंने बोला था, अगर अपन नेक्स्ट कुश्चन बात करें, तो आपको बोला है, अगर साइक्लिक कॉड है, तो A, चाहे B, चाहे C, चाहे D, मतलब एंगल A, O, C is equal to किता है, उनने खुद ने उने गिवन है कि डाइगनल्स आफ Fलिक कोड डाइगनल्स ओफ साइखलिक कॉड साइटलिक कॉड और अ डाइमीटर्स ओफ सर्क्ल, टैप्ट डाइमीटर्स ऑफ सर्कल. टो अंगल ए ओसी किता हो गया कोने तो आपका सीधी बात एंगल एबी सी आपका ओगा हाफ ओने टिट इस एक वल्टू किता हो गया नहींत का मतलब आपका एंगल भी किता हो गया अब सब्सक्राइब तो इसका आदा यह 90 हो जाएगा यह बात भी आप बोल सकते हो कि एंगल भी प्लस एंगल भी क्योंकि साइकलिक कॉर्ट क्या है यह साइकलिक कॉर्ट के अपोसिट एंगल का समखिता होता है तो सर आपका ऑटोमेटिकले एंगल भी क्या है पूरा तो यहां पर पूरा तो फिर एंगल एक ता हो जाएगा आपके पास एंगल एंगल टू हाफ ऑफ किता एंगल बी ओ ऑटी है तो एंगल एंगल एक पीकवल तू आपके पास क्या हो गया नेटी दिगरी इसी से एंगल सी भी क्या हो जाएगा दर क्या बात है अच्छा कोश्यन तो इससे अब यह स्क्रेटिक्त अब अगर अपन आगे की बात करें और सिस्टेमेटिक बात करें तो अगर अपन बात करें या को गिवन है आपको क्या बुलके होगा है यह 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 B यह C यह D और बोलके अब मैं इसमें सिर्फ चोटा सा कंस्ट्रॉक्शन करना चाहूंगा तो अच्छी बात है अपनी कंस्ट्रॉक्शन कर लिया अब मैं प्रलेल्टु एडि का मतलब क्या अब बात प्रों ट्रॉक्शन क्या में बात प्रों क्यूंग वाट्य अधी रिवसें बी पडल्ली को दूट्रॉक्ट अर्टॉक्स है तो इसका मतलब क्या हो गया तो A B E D इस क्या हो गया A B E D इस A B E D इस वाट परलोग तो सर आपके बस A B E D क्या बनके है परलोग इस अच्छी बाद इससे मैं एक बात बोलना चाहता हूं क्या बोलना चाहता हूं तो भश्रक्राइब, क्या बोल सकते हैं अगल A A E प्रिस एंगल A E इस इक्वीड ट्टू एंगली आपोसर इंगलस और शॉफरी एंग एंगले इस इक्वा सिंवली इस इक्वाल इस इक्वालटम ये इस अपाजो़ शॉव्व और मानिया कि है एंगल वरकाषण इंगल्स आफ परलोग ग्राम है यह बोल रहा हूं क्या मैं बोल सकता हूं यहां से लिखते हैं कि a plus b is equal to 180 क्योंकि linear फिर मैं बोल सकता हूं क्या क्योंकि क्योंकि in triangle bec क्या बोल सकते हैं बीई इस इक्वल टू किता है बीसी उन्हों क्या है एक्स तो triangle bec क्या हो गया तो यह जो b है और यह c है वो भी क्या हो जाए इक्वल तो can we say कि triangle जो bec है particularly क्या है जो bec है वो triangle अपने आप में ही क्या होगा आपके पास isocellus मतला अपनों बोलना जाते हैं be is equal to what b c b e is equal to what d e is equal to b c तो angle e is equal to angle c is equal to b हां कि न अच्छी बात है हमारा question में जो उसको proof करना तो वो automatically proof हो चुछा है सब कैसे तुम लिख चुके हो कि a plus b is equal to 180 तो अगर तुम लिख रहे हो a plus b is equal to 180 डिग्री हां a plus b is equal to 180 यहां से वो angle a होगा और यहां से वो angle c होगा तो angle a plus angle c अगर अगर इंगल का सम अगर 180 गयां तो a b c d is what साइक्लिक कॉड एक लूग आ जाए तो जवाब दे दू हमको से मतलब ही क्या हमको तो से वित्ता परूफ करना है अगर अगर अपन बात करें आपको अगला कुछ इस प्रकार से गिवन है अगर अपन लेके चले इस प्रकार से गिवन है तो सर कुछ ऐसी बात है आपके अंदर जेगा सर्कल्स अगरा हुए है टेकिंग टू साइड्स इसको एक डाइमेटर मान के एक कॉश्चन प्रकार और इसको एक डाइमेटर मान के एक सरक्र में मैं कॉश्चन नमर टेन प्रकार हूं कॉश्चन नमर नाइन तफिकर तोड़ आसा ऑन्लाइन मिलाने लाइक नहीं है इसलिए उसको अलग से करा दूँगा तो आपको यह पूछ रहे हैं कि क्या यह क्या यह सेम पॉइंट पे मिलेगे अगर आप बोल र इए इसी कित्ता हो जाएगा नाइन टी अगर बात करूं बी ए ओ भी क्या है तो बोल सकता हूं कि हैंगल ए डी बी हो वो क्या हो जाएगा हाफ ए ओ भी मतलब एंगल एडी वी इस वाट अगीन नाइन टी सग्या तो सर आप खुदी बताओ क्या एंगल ए डी सी प्लस एंगल ए डी बी दोनों मिला के कित्ते हो और अगर दोनों मिला के वन एटी हो गए तो कहीं न कहीं अगर यह दोनों मिला के वन एटी हो गए इसका मतलब दी लाइज ओन बी सी डी लाइज ओन बी सी डी ए बी सी एंड ए डी सी आर टू राइट ट्राइंगल ठीक है है आप उती बोल रहे हो तो यह लो भई ए बी सी ए बी सी ए बी सी यह कॉस्चिन नम्बर कौंपर चल रहा आपका 11 चाहिए ए बी सी एन एडी सी दो राइट ट्राइंगल से आपके है एंगल भी यहाँ पर एंगल कि क्या है एंगल भी और एंगल डी क्या है नाइंटी डिगरी अगर अपन आगे की बात करें तो एंगल भी इस इक्वल टुकित अंगल डी इसके पहले वाला कुछ नमर्ट था आपको बोलके रखा है कि शोड़ इसके आगे कडी तो पूर्व करना है आपको यह पूरूफ करना है एंगल सी एडी इस एक्वल टू एंगल सी डी सबसे पहली बात तो क्योंकि एंगल B प्लस एंगल D is equal to 90 plus 90 is equal to 1 degree तो कैने वी से ABCD ABCD is a cyclic chord क्यों क्यों क्योंकि opposite angles का संब्सक्राइब इन दारेक्ली यह अपने आप में क्या हो गया एक cyclic क्यों सकते हो क्योंकि opposite angles का संब्सक्राइब 180 अब खुद बोलो अगर तुम बोलना चाहो तो क्या तुम बोल सकते हो एंगल C A D अगर अपन बात करें एंगल कुंसा C A D is equal to angle C B D कैसा बोल सकते हैं क्यों बोल सकते हैं क्यों बोल सकते हैं C B D C A D is equal to angle C B D क्योंकि यह क्या हो गए आपके एक प्रकार से एंगल की याला एंगल और याला एंगल आपस में क्या हो एंगल एंगल C A D is equal to C B D angle in a same segment अभी आखरी वाला क्वेशन बहुत एजी है वह यह बोलता है कि अगर कोई साइक्लिक पेरलोग्राम है तो यह प्रूफ करो रेक्टरेंगल होगा तो वह साइक्लिक भी बोल रहे है और